आप सभी का UMANG MATHS ACADEMY by Suneel sir के चैनल पर वेलकम है। आज हम जो आपका 16 दिसंबर का पेपर हुआ था EMRS PGT का, तो उसकी जो प्रॉब्लम आपकी है हम कई वीडियो इसकी अपलोड कर दिया अलग अलग पार्ट बनाकर। आज हम सीक्वेंस सीरीज यानी AP, GP, HP की प्रॉब्लम हम आपको कुछ ट्रिक द्वारा बताएंगे और कुछ बुक के नियम से द्वारा बताएंगे, लेकिन इजी तरीका बताएंगे। देखिए जो आपका यहाँ पर दिया कि ये आपका क्वेश्चन जो आपका कह रहा है कि एपी में है, इसमें देखिए आपका लिखा है सम ऑफ जो आपका फर्स्ट टर्म है एन है, ये आपका दिया टर्म दिया है। यहाँ देखिए आपका लिखा है S two N equal to three S N, then हमें इसकी रेशियो बतानी है जो आपका दिया है एस थ्री एन, एस देखिए आपका एस थ्री थ्री एन, ये रेशियो आपका एस एन दिया है, इसकी रेशियो हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, इजी तरीका हम बता रहे हैं। हमें आपको पहले ही बता दिया कि जो आपका लगातार नंबर आएगा वो क्या होगा, आपका एपी में होगा। क्या होगा आपका एपी में होगा। देखिए वन टू थ्री जो आपका क्या है ये आपका एपी में होता है, एपी में होता है। जबकि हम यहाँ पर जो आपका लेंगे एन इक्वल टू वन लेते हैं, एन इक्वल टू वन लेते हैं। यहाँ जो आपका रेशियो है, जो आपका रेशियो है, तो यहाँ जो आपका एन है तो वहाँ हम क्या कर देंगे आपका ये आपका थ्री, यहाँ देखिए वन हम रख देते हैं, वन का कोई भी मल्टीप्लाई आप करेंगे यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं रहेगा, तो ये आपका हो गया यह। ठीक, यहाँ आप करेंगे क्या हो जाएगा आपका, देखिए ये हो जाएगा आपका थ्री और ये आपका सिर्फ तो वन था हमने लिख दिया है, ये आपका ये हो गया एस वन हो गया। ये क्या है आपका सम है, यहाँ पूछा कि क्या है आपका सम है, तो आप थ्री का सम ले लीजिए, यानी देखिए वन टू और ये आपका थ्री कितना हो जाएगा आपका सिक्स। अगर वन लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, तो ये आपका सिक्स अपान वन यानी सिक्स रेशियो आपका वन आ जाएगा आंसर। इसमें देखिए ऑप्शन आपका सेकेंड वाला आपका सही है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। ये देखिए आपका नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन है, काफी अच्छा है, ये भी है आपका। लिखा कि the sum of first term third term, ये आपका दिया है, टर्म दिया है। अब यहाँ पर करा कि क्या है आपका है जीपी में है, क्या आपका है जीपी में है, जो आपका दिया है क्या है आपका है जीपी में है। ये आपका कितना दिया देखिए आपका ट्वेंटी वन अपान, ये देखिए आपका ट्वेंटी वन दिया है, twenty one upon four and ये आपका दिया है जो आपका मल्टीप्लाई होता है प्रोटेक्ट, ये आपका दिया है, ये आपका है ट्वेंटी सेवन अपान एट दिया आपका है, ट्वेंटी सेवन अपान एट दिया। हमें कॉमन रेशियो फाइंड करनी है जीपी की।
तो देखिए जो आपका ये होता है, क्या होता है देखिए आपका एक होता है आपका R, R A upon R होता आपका है, एक होता आपका ए और एक होता आपका आर ए आर होता है। जो आर जो आपका है ये आपका रेशियो है, क्या नाम है, कॉमन रेशियो, ए आपका फर्स्ट टर्म है, ये आपका तीन होता है। यहाँ पर आपका थ्री लिखा है तो ये आपका तीन यहाँ पर हम यूज करेंगे। तो यूज करेंगे, देखिए क्या हम करते हैं यहाँ पर, इसका जब आप करेंगे सवाल तो देखिए ये हो जाएगा आपका, यहाँ पर देखिए पहला क्या है आपका सम पूछा है, तो पहले आप सम लिखिए आपका, ये हो जाएगा आपका, इसमें देखिए सम में क्या है आपका एक कॉमन है, तो ये देखिए हमने बाहर कर दिया, सीधे लिखते हैं वन अपान आर, ये आपका वन, ये यहाँ देखिए आपका ये हो जाएगा आर इक्वल टू आपका यहाँ पर दिया ट्वेंटी वन अपान फोर, तो यहाँ पर देखिए ये आपका हो जाएगा इसके इक्वल टू आपका जो इक्वेशन आप इसे वन मान लीजिए, एंड यहाँ पर लिखिए एंड ये जो आपका जो मल्टीप्लाई वाला है ये आपका लिखिए, सब में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए ए अपान आर, ये आपका आर और ये आपका ए आर हो जाएगा। मतलब यहाँ पर देखिए ए है आपका स्मॉल ए है, ये आपका ए आर है, मल्टीप्लाई आप करेंगे देखिए आर आर से कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका ए क्यूब। अब यहाँ पर आपका दिया है ट्वेंटी सेवन अपान ये आपका एट, तो इसका आप क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थ्री अपान टू। तो यहाँ देखिए वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए, ए की वैल्यू देखिए ए इक्वल टू आपका आया है तो रख दीजिए आप, ये हो जाएगा आपका इक्वेशन नंबर वन में, ये हो जाएगा थ्री अपान टू और यहाँ देखिए आपका वन अपान आर, ये आपका वन और ये हो जाएगा आपका आर, ये हो जाएगा आपका twenty seven, twenty one upon twenty one upon two. इससे देखिए आपका फोर है, ये आपका फोर है, तो यहाँ देखिए आपका इससे काटेंगे तो आपका यहाँ पर टू बचेगा, यहाँ पर आपका सेवन बचेगा। तो इसके इक्वल टू क्या आ गया आपका सेवन अपान टू आ गया। ये देखिए आपका क्या आ गया यहाँ पर, ये हो जाएगा आपका वन अपान आर प्लस आपका वन और ये आपका आर इक्वल टू आपका सेवन अपान टू आ गया। अब इसे देखिए इक्वेशन बना लीजिए आप, इसका एक क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ देखिए सीधे क्या करिए, पहले इसको करेंगे तो आप क्या हो जाएगा, पहले इसको बना लीजिए, ये हो जाएगा देखिए आर स्क्वायर, ये आपका आर, ये आपका वन अपान आपका आर, ये हो जाएगा सेवन अपान टू। इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो आपका हो जाएगा टू, यहाँ टू बाहर कर दीजिए, ये हो जाएगा आर, ये आपका R square plus R plus one, ये हो जाएगा टू are. तो ये फैक्टर आपका हो जाएगा, बनेगा तो बनेगा आपका टू आर स्क्वायर माइनस आपका फाइव आर प्लस आपका टू इक्वल टू जीरो। तो इसका जब आप फैक्टर करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, ये दो फैक्टर आपका बनेगा, एक बनेगा टू, देखिए टू आर माइनस वन, एक बनेगा आपका R minus two equal to zero. तो आर के लिए दो आ जाएगी, एक आ जाएगी वन अपान टू और एक और आ जाएगी, ये आपका टू आ जाएगा, एक आपका टू आ जाएगा। इसमें देखिए आपका वन अपान टू, एक आपका टू आ जाएगा, क्या आ गया आपका one upon two and two आ जाएगा। इसमें देखिए ऑप्शन आपका फर्स्ट वाला सही है। ओके, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। देखिए ये आपके ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, आप रिपीट करेंगे। देखिए ऐसे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है ये भी आपका क्वेश्चन आया था, ये काफ़ी रिपीट किया है, ये आपका टीजीटी 2016 में भी आया था। इसमें देखिए आपका बेहतरीन क्वेश्चन है, ये रिपीट करता है अक्सर का क्वेश्चन। यहाँ देखिए आपका लिखा कि ये आपका एपी में है, आपका है, सॉरी जीपी में आपका दिया है, किसमें दिया आपका है, जीपी में दिया है, जीपी में दिया है, करा के आपका पॉजिटिव है, आपका है पॉजिटिव, और ये आपका करा है यहाँ पर टर्म ईच इक्वल सम नेक्स्ट। यहाँ देखिए आपको जो फार्मूला होता है इसका है जीपी का, यहाँ पर आपका लिख दिया है कि कॉमन रेशियो ऑफ प्रोग्रेशन ये आपका दिया है। तो देखिए आपका ये फार्मूला होता है टर्म वाला, देखिए ये आपका होता है। तो इसमें देखिए क्या है आपका वन टू थ्री, जो एन बराबर जो आपका है वन टू थ्री है। तो यहाँ पर जो अब जो कर रहा है इक्वेशन में, तो देखिए क्या हो जाएगा आपका, ये आपका वन, ये आपका कर रहा है यहाँ पर टू, ये आपका थ्री। अब इसके अनुसार यहाँ पर आप रखेंगे, इस तरह इक्वेशन आपकी बन जाएगी। यहाँ देखिए जब आप ए रखेंगे, वन रखेंगे तो ये आपका जीरो हो जाएगा पूरा, सिर्फ यहाँ पर ए बनेगा। यहाँ जब आप टू रखें तो आपका ए आर हो जाएगा और ये आपका बनेगा थ्री रखें तो क्या हो जाएगा आपका T R square, A R square हो जाएगा। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। देखिए ए तो गायब हो जाएगा आपका, सिर्फ आपका बचेगा यहाँ पर आर वन बचेगा, यहाँ पर आर, यहाँ देखिए आपका आर स्क्वायर है। जब इसका फैक्टर आप करेंगे देखिए क्या हो जाएगा आपका, फैक्टर आप करेंगे तो क्या हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस आपका वन प्लस आपका आर, ये आपका माइनस वन, ये आपका बन जाएगा। इधर देखिए आप कराएंगे माइनस वन हो जाएगा। इसका सिद्धराचार का आप नियम लगा दिए, यहाँ पर सिद्धराचार आप लगाइए फार्मूला। तो देखिए आपका यहाँ पर जो आपका है माइनस होता है उसमें ये आपका प्लस माइनस, यहाँ देखिए क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका वन और ये आपका फोर होता है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ पर आपका माइनस है। अब यहाँ पर देखिए अपान आपका टू होता है। तो यहाँ पर जो आपका कर रहा है कि ए जो आपका है पॉजिटिव, मतलब आपका पॉजिटिव दे रहा है, तो आप क्या करिए, ये आर जो आपका ग्रेटर देन है तो यहाँ पर हमें ये यूज करना है, यहाँ पर निगेटिव वाला नहीं लेना, सिर्फ आपको पॉजिटिव वाला लेना। तो आर जो आपका आएगा, आर की जो वैल्यू आएगी आपका जो है कॉमन रेशियो जो आपका आएगा, कॉमन देखिए कॉमन जो आपका रेशियो आएगा यहाँ पर निकलेगा, तो देखिए आपका माइनस यहाँ पर आप प्लस लेंगे, यहाँ देखिए आपका रूट में आपका फाइव अपान टू, इसे आप इस तरह भी लिख सकते हैं, रूट में आपका five minus one upon two, तो यही आपका आंसर, रूट में फाइव माइनस वन यही आपका आंसर हो। यहाँ पॉजिटिव वाला पूछा सिर्फ, तो ऑप्शन जो आपका फर्स्ट वाला सही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। ये देखिए आपको बताते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी, ये वाला देखिए, ये आपका बेहतरीन क्वेश्चन है, ये भी आपका रिपीट कर सकता है टीजीटी पीजीटी में। तो इसे देखिए हम कैसे इसे लगाते हैं। यहाँ पर जो आपका कह रहा कि द गेसेट, जो आपका लिखा है ग्रेटेस्ट, सॉरी ग्रेटेस्ट लिखा आपका है, ए पॉजिटिव इंटीजर के फॉर विच, ये आपका ट्वेंटी, क्या लिखा आपका ट्वेंटी नाइन के पावर जो आपका के लिखा प्लस वन यहाँ नीचे लिखा है, यहाँ पर इस तरह इसके पावर नहीं के के यहाँ पर आपका प्लस लिखा है, लिखा फैक्टर ऑफ सम, ये आपका दिया है, हमें इसका बताना है। देखिए क्या करते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन है, बस दिमाग आप लोग यूज करिए। ये देखिए हम क्या लिखते हैं, यहाँ प्लस करते हैं जो आपका यहाँ पर है, इसी क्रम वाइज इस तरह बना लेते हैं, ये आपका फोर्टी नाइन हो जाएगा, वन प्लस फोर्टी नाइन, ये आपका फोर्टी का स्क्वायर कर, इसी तरह आप डैश डैश करेंगे तो आपका आ जाएगा। देखिए इसकी जो पावर दिया है, क्या दिया आपका वन ट्वेंटी फाइव, क्या लिखा आपका वन, देखिए वन ट्वेंटी फाइव, तो आपका हो जाएगा फोर्टी नाइन की पावर क्या हो जाएगी वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगी, लेकिन इसका जो टर्म आपका आएगा एक इसमें ऐड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका ये आपकी कैसी सीरीज बन रही है, आपकी जेपी सीरीज बन रही है, आपकी जेपी सीरीज आपकी बन रही। तो यहाँ देखिए ए बराबर वन और यहाँ देखो एन बराबर जो पावर आपकी लिखी एक इसमें ऐड कर दीजिए। कल भी हम इसी की तरह क्वेश्चन आपको बताए थे, तो आपका हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। और यहाँ देखिए आपका आर जो आपका रेशियो यहाँ पर अगर फोर्टी नाइन आ जाए, कितना आ जाएगा आपका फोर्टी नाइन। तो जो आपका सम वाला फार्मूला यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ए ब्रैकेट में आपका देखिए आर की पावर एन माइनस वन और ये आपका आर माइनस वन। तो यहाँ देखिए जो इसकी वैल्यू रख दीजिए, सबकी वैल्यू रख दीजिए आपका वन ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स और ये हो जाएगा आपका ए बराबर वन है आपका। यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा आपका जो आपका रेशियो आर निकला तो आपका कितनी है फोर्टी नाइन की power one twenty one twenty six से आपकी है और ये आपका माइनस वन हो जाएगा, नीचे आपका forty nine minus one, forty nine minus one. अब इसे आप सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। देखिए आपका कितना आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, ये देखिए आपका फोर्टी नाइन की पावर वन ट्वेंटी सिक्स और ये आपका माइनस वन, नीचे आपका फोर्टी एट आ जाएगा। इसे आप क्या लिख सकते हैं, ये देखिए आपका ये हो जाएगा वन, इसे देखिए आप लिख सकते हैं सिक्सटी थ्री हो जाएगा। एक में आपका इस तरह लिख सकते हैं, एक में आप पॉजिटिव कर सकते हैं, यहाँ पर इस तरह आप करेंगे तो आपका हो जाएगा। यहाँ पॉजिटिव कर दीजिए, ये आपका जो है फोर्टी एट हो जाएगा। अब यहाँ पर जो देखिए क्या कर रहा है आपका, सो that, so that आप फोर्टी नाइन की पावर के plus one is factor of above सम, जो आपका सम दिया कितना दिया आपका है के बराबर देखिए कितना पावर आपका है थर्टी सिक्स, सिक्सटी थ्री यानी तिरसठ आपका है, सिक्सटी थ्री है यानी तिरसठ आपका है। तो इसमें देखिए जो ऑप्शन आपका है सेकेंड वाला आपका सही है। वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक करिए और शेयर करिए। हमारी बहुत सी प्रॉब्लम इसकी अपलोड हो चुकी है, जाके आप लोग देख सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसी तरह क्वेश्चन के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करिए। आज की पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।